कि अपर लोग देखेंगे कि कैसे हम ग्रिट को मल्टिपल अंड के साथ करेक्ट कर सकते हैं एक हब को जैसे हमने पहले देखा था कि हमारे पास लेट से एक हब यह है उसमें मल्टिपल नोडस को करेक्ट करते यह ऐसा कुछ structure structure बनता है जैसा है आप मैंने दिखा रखा है और इस structure को हमने पहले भी बनाया था बट उसके लिए हमने simply क्या किया था एक हप को invoke किया default configuration के साथ और उसके बाद हमने क्या किया notes को invoke किया default configurations के साथ कुछ ऐसे java-jar selenium standalone roll होगा इसका hub और port होगा इसका let's say by default जो port होता है हम उस पर रखते हैं एक और command prompt खोल लेते तब तक या वर मैं एक ही machine पर करके दिखा रहा हूँ लेकिन आप इसको different machine पर कर सकते हैं obviously grid का मतलब यह होगा कि आया पर different machines यूज़ो बस difference यहां पर यह हो जाएगा कि जो machine की connectivity है वो आपकी जरूर होनी चाहिए आपको ध्यान रखना होगा रोल मेरा नोड है हब मेरा लोकलोस्ट सॉरी फो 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 यहां पर बताया गया फो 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 पर रेजिस्टेड है इसका अब मैं port default लेता हूं से दुबारा जाते हैं हम लोग अपने गूगल ग्रॉम पर हम देखेंगे कि कैसे गूगल ग्रॉम पर हम लोग उसको console को देखेंगे ग्रिड के एक क्लाइंट होगे मेरा default configurations के साथ ऐसी अगर मैंने जब दूसरा क्लाइंट किया था जावा हैफन जार स्लेनियम स्टैंडलोन जार रोल नोड हब HTTP लोकल होस्ट अभी लोकल होस्ट पर है अगर आप जब ग्रिड यूज करेंगे different machines का तो आपको उस system का IP देना पड़ेगा उस machine का तो यहाँ पर मिर पाइए exception आ गई कि जो default port है वो हमने यहाँ नोड पर पहले यूज कर रहा था तो हम यहाँ पर एक port option देंगे नाइन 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 लेट से अब यह दो क्लाइंट रिजिस्चर हो गए दो नोड डबल फॉर डबल फॉर पर जो तो हम इसको रिप उसको करेक्ट कर रहे है 555 यह है इसका पोड़ है और डबल लाइन डबल लाइन इसका पोड़ है अब इसको मैं refresh करता हूँ तो यहाँ पर मेर पास दो क्लाइंट दिख रहें आपको अब दो क्लाइंट दिखने के बात यह तो हमने default configurations के ग्राद किया let's say मैं इसको stop करता हूँ hub को hub को stop किया तो यह visible बंद हो जाएगा अपने अपी यह connect नहीं होगा इसको भी stop किया सारे clients भी stop कर दिया मैंने hub के साथ साथ तो यह connect नहीं हो रहाँ अब मैं क्या कर रहा हूँ मेरा role hub इसका है मैं यह पास एक json file है वो json file hub.json है host में localhost ले रहा हूँ port मेरा by default उठाया time out कितना होना चाहिए कोई servlet है prioritize कर रहे है capability matcher इसमें हमने URL दिया है basically class file दिया यह आपर present है या नहीं है node कितने time में pole करना चाहिए कितने time में clean up होना चाहिए millisecond में value है time out कितने millisecond में होना चाहिए browser time out maximum sessions कितने loud है यह सब कुछ अपने दिया तो अब मैं इसको option दूँगा hub config और hub.json file को execute कराऊंगा तो मेरा selenium grid अप हो गया तो यहाँ पर मेरी config change हो गई जो config मैंने hub में दिये वो यह है sorry json file में दिये है hub के लिए वो यह है जबकि पहले वो default config उठा रहा था तो एक note को मैं बीना json file के invoke करवाता हूँ इसको refresh करेंगे तो मैं पस यह values आ गई वापस से इसकी configuration default है तो यह time out port यह है default time out यह है clean up cycle इतनी है तो यह सब default values आ गई लेकिन इसको मैं इसकी node config एक node.json file से उठाता हूँ इसको refresh करेंगे तो इसकी config values थोड़ी सी different आएंगी क्योंकि हमने इसको json file से उठाया अगर मैंने यहाँ पर firefox के 5 इंस्टेल ने है chrome के 5 internet के एक लेट से मैं इसको 3 कर देता हूँ और इसको stop करता हूँ और दुबारा execute करता हूँ तो मैंने आपर chrome को 3 कर दिया refresh करूँगा यहाँ पर chain नहीं हुआ stop करके यह जो refresh होता है आपने आप उस टाइम का वेट करें या फिर खुद restart कर दे इसको तो मेरे दोनों hub register हो के restart हो गए तो जैसे ही मैंने refresh किया restart करने के बाद तो मेरे chrome जो है वो 3 हो गए क्योंकि मैंने यहाँ पर जो instance बोले थे वो 3 बोले थे तो ऐसी आप अपनी configurations को change कर सकते है JSON file को ऐसे use कर सकते है एक बारी node के parameters देखते है पहले capabilities आएंगी यहाँ पर आप अपने platforms की detail देते हैं या browsers इन सब की detail दे रहे हैं साथ में selenium protocol web driver है एक RC होता है और एक web driver होता है selenium में हम यहाँ पर सिरफ web driver की बात कर रहे है तो यहाँ पर मेरी वही same proxy है जो हम use करते है selenium के लिए max session port जो भी मेरा default अभी यह है वो यह यहाँ पर यहाँ पर four four five करेंगे तो यह यहाँ पर यह port यूज़ करेगा हब का मेरा double four double four है make sure कि आप same port कभी भी यूज़ ना करें because वो exception दे देगा उसके राद बाखे details same है polling time कितना है debug हमारे logs debug होने चाहिए या नहीं होने चाहिए तो ऐसे करके आपने देखा कि कैसे हम json file से भी इसको execute करते है तो हमने अभी तक देख लिया कि हम कैसे grid में एक hub बनाया and number of nodes बना सकते है जिसको आप n की value अभी हमने 2 रखी है यानि 2 nodes बनाया अभी तक हमने और जब यह nodes बनने के बाद आप कभी भी code execute करेंगे या फिर कोई भी operation perform करेंगे तब आपको पता चलेगा कि कैसे इनको use करते हैं वो हम आगे देखेंगे अगले tutorial में तो हमने ये भी देखा कि उनको default configuration या json file की configuration से कैसे करते हैं और हमने ये भी देखा कि हमने कैसे ये same configuration को जैसे हमने यहाँ पर port जो है sorry यह hub की config है हमने यहाँ पर एक node में यहाँ पर जैसे port हमने 5555 की जगा 7878 ले लिया तो यह हम configuration change कर रहे हैं command line से ऐसे यहाँ पर मैं अगर कुछ कहूँ कि मेरा webdriver.chrome.driver equal to और path दे दूँ chrome driver का वहाँ से use करना है तो ऐसे मैं यह चीज़ में भी कर सकता हूँ और उसे बाद उसको execute करूँगा तो वहाँ से chrome driver उठाएगा तो ऐसे हम जो यह configuration है command line से भी change कर सकते हैं पर json file से use करना ज़्यादा असान है programming के लिए भी जिससे आपके पास एक data भी रहता है जिसमें आप use कर सकते हैं और future के लिए उससे refer भी कर सकते हैं अभी हमने यह command line से चलाया आप चाहें तो इसे एक batch file में डालके हमेशा के लिए चला सकते हैं जैसे same command को आप batch file में चलाये और run करें for example मैंने यह चलाया मालो मेरी batch file है वो हमेशा यह start करती है तो यह अपने आप में यह start हो जाएगा different batch file में जैसे यह start हो गया और आप इससे बाहर आ सकते हैं तो यह by default एक batch file में भी चला सकते हो आप same command को start क्या करता है कि different command prompt में invoke करता है तो यह एक तरीके से आप अपनी batch file से चलाया और आपने एक different command prompt में invoke कर दिया यह same command prompt में invoke कर दिया और उसे अपनी machine में हमेशा के लिए चलने देंगे तो ऐसे भी हो सकता है तो हमने देख लिया कि कैसे हम command line के साथ यह सब करते हैं आगे हम देखेंगे कि इस पर code Java के थूँ Selenium के थूँ कैसे helpful होता है तो अभी के लिए इतना ही Thank you